हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। बच्चों, आज मैं आपके लिए एक नया पाठ लाई हूँ, फ्लोरेंस नाइटिंगेल। एक छोटी सी लड़की ने किसी लंगड़ाते हुए कुत्ते को देखा। उसे कुत्ते की हालत पर तरस आया और उसने उस कुत्ते की मरहम पट्टी की। लड़की की देखभाल से कुत्ते की टांग कुछ ही दिनों में ठीक हो गई और वह अच्छी तरह चलने फिरने लगा। यह छोटी लड़की फ्लोरेंस नाइटिंगेल थी, जिसने बचपन में ही अपने आचरण से होनहार बीरवान के होत चीकने पात की कहावत को चरितार्थ कर दिया। बच्चों, इस पंक्ति में एक नया शब्द है आचरण। आचरण का अर्थ होता है बिहेवियर, आपका व्यवहार। कुमारी नाइटिंगेल को बचपन से ही बीमारियों की देखभाल करने का शौक था। वह गुड़ियों का खेल भी इसी तरह से खेलती थी। गुड़ियों को बीमार समझकर उनकी सेवा शुश्रूषा बड़े ध्यान से करती थी। घर में बीमारों की सेवा करने के जो मौके उसे मिलते, उन्हें वह हाथ से न जाने देती और उनकी सेवा करके बड़ी प्रसन्न होती। डेढ़ शताब्दी पहले बीमारों की परिचर्या का महत्व लोगों को मालूम नहीं था, मगर आजकल तो यह एक व्यवस्थित विद्या बन गई है और इसका बाकायदा अभ्यास होता है। इसका श्रेय कुमारी नाइटिंगेल को है। कुमारी नाइटिंगेल का जन्म एक प्रतिष्ठित कुटुंब में हुआ था। बच्चों, इस पंक्ति में एक नया शब्द है प्रतिष्ठित। प्रतिष्ठित का अर्थ होता है फेमस, किसी मशहूर। उस समय बीमारों की शुश्रूषा करना बहुत छोटे दर्जे का काम समझा जाता था। अस्पतालों में असंस्कारी और नीचे दर्जे के लोग बीमारों की दवा दारू और मरहम पट्टी का काम करते थे। कुमारी नाइटिंगेल जब सयानी हुई तो उसके माता-पिता उसकी शादी की बाबत विचार करने लगे।
मगर उसने शादी करने से इनकार कर दिया। उसे तो एक ही धुन थी और वह थी बीमारों की सेवा। मगर उस समय यह काम बहुत निम्न कोटि का होने के कारण उसकी यह हिम्मत ना हुई कि वह अपने माता-पिता से कहे कि वह अपना जीवन बीमारों की परिचर्या में बिताना चाहती है। वह इस काम को शुरू करने से पहले बीमारों की सेवा की व्यवस्थित रीति से तालीम पा लेना चाहती थी। वह हमेशा इसी विचार में डूबी रहती कि किस तरह से और कहाँ यह तालीम पाई जाए। इस उधेड़बुन में वह काफ़ी परेशान रहने लगी। इस चिंता का असर उसके स्वास्थ्य पर भी पड़ा। उसके माता-पिता ने यह सोचकर कि प्रवास से शायद उसका स्वास्थ्य ठीक हो जाए, उसे अपने मित्रों के साथ प्रवास के लिए भेज दिया। पहले वह मिस्र गई। प्रवास में उसे जब मौका मिलता वह रास्ते के गाँव में चली जाती और लोगों का हाल पूछती। वह अलेक्जेंड्रिया में कुछ फ्रांसीसी सेविकाओं से मिली। वे सेविकाएँ गरीब और पीड़ित लोगों के बीच रहकर काम करती थीं। कुमारी नाइटिंगेल उनका काम देखकर बड़ी खुश हुई। फलस्वरूप उसकी परिचारिका बनने की इच्छा और भी बढ़ गई। मिस्र से यूनान और इटली होती हुई वह जर्मनी आई। वहाँ उसने बीमारों की शुश्रूषा के लिए समर्पित एक संस्था देखी। इस संस्था की बाबत उसने पढ़ा भी था। यह पादरियों की संस्था थी। वहाँ वह कुछ दिनों रही और उसने वहाँ का काम बड़े गौर और बारीकी से देखा। उस संस्था का नाइटिंगेल पर गहरा प्रभाव पड़ा। उसने विलायत पहुंचकर उस संस्था का पूरा हाल छपवाया। उसकी इच्छा इस संस्था में कुछ समय रहकर बीमारों की परिचर्या का काम पूरी तरह सीख लेने की हुई। उसके माता-पिता और निकट के लोग यह नहीं समझ सकते थे कि वह बीमारों की परिचर्या का काम क्यों करना चाहती है, मगर उसे तो बीमारों और दुखियों की सेवा करने की लगन लगी थी और वह इसी कार्य में अपना सारा जीवन बिता देना चाहती थी। अतः उसे जर्मनी जाकर पादरियों की संस्था में सेवा शुश्रूषा का काम सीखने की इजाज़त मिल गई।
कुमारी नाइटिंगेल उस संस्था में पहुँच गई। वहाँ का जीवन बड़ा कड़ा था, मगर नाइटिंगेल ने अपने आप को वहाँ के अनुकूल बना लिया और वह बड़ी खुशी से काम करने लगी। वहाँ वह चार महीने रही और परिचर्या संबंधी हर एक चीज़ की जानकारी उसने प्राप्त की। जर्मनी से वापस आने पर उसने किसी अस्पताल में काम करने का इरादा किया। काम शुरू करने से पहले उसने परिचर्या संबंधी संस्थाओं को अच्छी तरह देख लेना ठीक समझा। अतः वह पेरिस गई और वहाँ की संस्थाओं को अच्छी तरह से देखा। वह पेरिस की संस्था में कुछ समय ठहरना चाहती थी, मगर अपनी दादी की बीमारी के कारण वह घर लौट आई। अब वह अपने लिए कार्य क्षेत्र ढूंढना चाहती थी, मगर माता-पिता की आज्ञा से। आखिरकार उसके आग्रह को देखकर उसके माता-पिता ने उसे एक स्त्रियों के अस्पताल में काम करने की इजाज़त दे दी। बच्चों, इस पंक्ति में एक नया शब्द है आग्रह। आग्रह अर्थात विनती, रिक्वेस्ट। इससे उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। इस अस्पताल में उसने परिचर्या की बाबत जो सीखा था उसके अनुसार बीमारों की शुश्रूषा करनी शुरू की। उसका कार्य डॉक्टरों और बीमारों को बहुत पसंद आया। उसे भी अपने काम से बड़ा संतोष हुआ। उसकी बड़ी इच्छा थी कि वह स्त्रियों की सेवा शुश्रूषा के लिए तैयारी करे, मगर इस छोटे से अस्पताल में इस काम को करने की ताकत न थी। वह एक बड़े अस्पताल में जाने का विचार कर रही थी कि तभी उसकी सेवाओं की ज़रूरत देश को पड़ी। सन अठारह में क्रीमिया का युद्ध शुरू हो गया। एक तरफ इंग्लैंड, फ्रांस और तुर्की थे और दूसरी तरफ रूस। अंग्रेजी लश्कर के घायलों की मरहम पट्टी और दवा दारू की व्यवस्था बहुत खराब थी।
घायलों की समय पर ठीक तरह से मरहम पट्टी न होने के कारण बहुत बड़ी संख्या में घायल भी मरने लगे। इस बात की खबर जब विलायत पहुँची तो देश में बड़ा शोरगुल मचा और सरकार का ध्यान इस व्यवस्था की ओर खिंचा गया। युद्ध मंत्री ने सोच विचार के बाद घायलों की सेवा शुश्रूषा का काम कुमारी नाइटिंगेल को सौंपना तय किया। उसने यह काम बड़ी खुशी से स्वीकार किया। अब अपनी 48 परिचारिकाओं की टुकड़ी के साथ वह युद्ध क्षेत्र में पहुँची। फौजी अस्पताल में ज़रूरी दवाइयाँ भी न थी। घायलों की मरहम पट्टी ठीक तरह से न होती थी। उनके पहनने के कपड़े बड़े गंदे रहते थे और उनमें बदबू आती थी। उनको खाना अक्सर अधपका मिलता था। कुमारी नाइटिंगेल ने धीरे धीरे इन सब कमियों को दूर करना शुरू किया और कुछ ही समय बाद घायलों को शुद्ध और रुचिकर खाना मिलने लगा। उनके बिस्तर और पहनने के कपड़े साफ रहने लगे। उनके जख्मों की मरहम पट्टी समय पर और ठीक तरह से होने लगी। अस्पताल में ज़रूरी दवाइयाँ भी आ गईं। बीमारों का दुख दर्द दूर करने के लिए हर समय परिचारिकाएँ अस्पताल में रहने लगी। इन सब कार्यों को करने में कुमारी नाइटिंगेल को बड़ा श्रम उठाना पड़ा। इस कारण वह सिपाहियों में बड़ी प्रिय हो गई। रात को जब सब सो जाते तो वह अपने हाथ में दीपक लेकर बीमारों में घूमती और उनका हाल जानती। घायलों की ऐसी देखभाल का यह परिणाम रहा कि उनकी मृत्यु दर बयालीस प्रतिशत से घटकर दो प्रतिशत रह गई। लड़ाई खत्म होने के बाद वह अपने घर लौट आई। देश ने उसकी सेवा की कद्र की और उसे पचास हजार पौंड की एक थैली भेंट की। इस रकम से उसने परिचर्या विद्या सीखने की एक संस्था खोल दी। बीमारों की देखभाल पर उसने एक छोटी पुस्तक भी लिखी। वह मरते दम तक बीमारों की सेवा के कार्य में लगी रही। यह उसकी कोशिशों का ही परिणाम है कि विश्व में बीमारों की परिचर्या को इतना महत्व मिला और इस कार्य में कुलीन स्त्रियाँ भी आने लगी। तो यह था एक सुंदर पाठ बच्चों, आशा करती हूँ आप सबको अच्छा लगा होगा। आप इसे स्वयं भी पढ़ें, अभ्यास भी करें।